सब अमरीज भारत के मौके पर आज जैन अगर रेलवे का पठान मंत्री जी द्वारा सुभारम हुआ शिला न्यास कहिएगा इसको दो सब आपके सुनेंगे सब हम सब लोग हाकेशाली हैं सब हाकेशाली हैं जो अब भारत लगातार बुनिया के अंदर तरक्की का नया वायाम लिखना है और उसी में एक कड़ी आज फिर से भारत के प्रधान मंत्री जी के द्वारा जिन्होंने पूरे भारत वर्स में इस अमरित काल में अमरित भारत स्टेशन योजना के तहट 508 रेलवे स्टेशनों को विश्वस्तरिये बना कर उसका उन्हीं करन संदर्जी करन और उसकी नीव रखले का क्राम आज किया है उन्होंने यहां जैनगर की ओर से हम सब लोग भारत व्रधान मंत्री जी के भार्धिक पदाई देते है और यह उमीद करते है कि इसी प्रकार जैनगर जो भारत नेपाल की शीमा पड़ है लगातार विकास करेगा और इस स्टेशन के विश्वस्तरिये हो जाने के बाद जो इसका सौंदर्जी करन होगा भारत और नेपाल की संजुक्त रेल लाइन यहां है और यह पहला देश का स्टेशन है जहां से लेपाल के लिए भी ट्रेन जाती है यहां का एक अगुद चीज है और जब बन कर तयार होगा तो हमको लगता है कि यहां के बैपारी यहां के उत्यों पती और बाहर से पढ़ियकों का आना जाना बढ़े को इस देश में एसस्वी होने के लिए भेजा था नौकेबल देश में बल्कि दुनिया के स्रेश्ट नेताओं में सर्वस्रेश्ट गन्ना आज भारत के प्रधान मंत्री की होड़ ही है तो सभविक है कि जब ऐसे कृतिमान अस्थापित हो रहे हो और आपके आसरवाद से हो रहा हो तो आज ये जैल अगर का रेलवें स्टेशन बिना वर्ल्ड क्लास बिना विश्वस्तरिये बने कैसे रह सकता ये आपका योगदान है और आपका आसरवाद है और आपके सब्सक्राइब के फलाश्वरूप इस समस्ति पूर्फ रेल मंदल में जिर्यस्टेशनों का स्वांधरी करन नव निर्मान एवं विविल्ले तरह के काले होने हैं उसका आज आधार सिला भारत के मानने पृधान मंत्री जी और भारत के ये सश्वी रेल मंत्री आधरनीय स्री असुली वैस्वनर जी के द्वारा रखा जाना है इस अफसरपर हमसर आज यहां एक कत्रित हैं बंदो आप शेवी नम्र प्राटना है कि आज जो यह काले क्रम है वो हम सब को अम्रित काल में आजादी के अम्रित महोच सब के अवसरपर अम्रित भारत प्रेस्टेशन योजना के तहत दिया गया अर्थात जो हमें आज मिल रहा है वो हमारा अधिकार है लेकिन इस देश के प्रती आज इस अम्रित काल में हमारा क्या करतब्य है ये भी निर्धारे करने की ज़ूरत है और इसका निर्धारन कोई और नहीं कर सकता है हम एक भारत के नागलिक होने के नाते स्वेव अपने करतब्यों के निर्धारन का अनुपालन करने की अनुमती भी स्वेव से लेना चामने और आज ये अधिकार के बाद आज करतब्यों की सिर्फला और इस देश के प्रधान मंत्री आज़र के नरेंदर मोदी जी ने जिस प्रकार से देश और जी देश के अंदर भारत का नाम रोसन किया है भारत इस प्रकार से आज तरक्की कर रहा है आधरन ये प्रधान मंत्री जी ने ये भी ओस्ता की है ये अगर मैं तीसरी बार आता हूँ जो रिश्चित है तो ये भारत दुनिया की तीसरी अर्धुले वस्ता करने की ये भी संभावित है और भारत इस प्रकार से जो रहातार सभी च्छत्रों में तरक्की कर रहा है उसका योगदान किसी और को नहीं है इस देश के 130 करोर लोगों को है इस देश के इस जैनेगर वास्यों की है इस जैनेगर च्छत्र में रहने वाले लोगों की है कि आपके आशिर्वाज के करन ये सफर हो रहा है इसलिए आज करी सबसर पर जैन अगर उत्रोतर विकास करें ये रेल घंड यहां अगर बढ़िया घंड से सुसंजित हो जाता है जो भाड़क और लेपाल की सीमा पर वस्थित है जहां कमला नदी लेपाल से आकर यहां स्विधे गिरती है और ये कई किलोबितर संप्रसाथ के साथ गंडा में मिलती है ऐसा जो मनोरम जगह जैन अगर है जो सिमांचल का छटर है उसके विकास में ये स्टेशन चार्ड चांद लगाने वाला है आगे आगे वाला समय इस जैन अगर का होगा और जैन अगर का विकास के लिए हम सब लोग दिर्ड जनकल्पित है यहां बैठे हुए आप तमाम योगों से ये गुजारिश करूँगा कि आप सब का असिरवाद इसी प्रिकार बना रहे भारत के प्रधान मंत्री के साथ और भारत दिन दुगुना राच चोगुना दुनिया के अंदर तरक्की करता रहे यही आशावर विश्वास के साथ आप सब को आज की अफ़र पर अवहार प्रकर करते हुए यह आपने वरी संथिया में आप भारत के प्रधान मंत्री जी के इस आधार सिला के काड़े कर्म को देखने के लिए उपस्थित है आपका बहुत बहुत अन्यवाद बहुत बहुत अन्यवाद सर जैसा कि हमने पहले जाए जी समय के पावंदियों को देखते हुए क्योंकि हमारे आपका बहुत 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 अन्यवाद